Hello guys, PRATIK here और स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज की पहली अपडेट है SIDDHANT JAISWAL की तरफ से। सिद्धांत ने कल ये अपनी PHYSIQUE UPDATE शेयर करी है। फिजिक की बात करें तो सिद्धांत रिप्ड लग रहे हैं। आप उनके चेस्ट, एब्स, ऑब्लिक्स को देख सकते हो, वो कितने लीन लग रहे हैं। मसल मास सही है, स्ट्रक्चर उनका बढ़िया रहता है। बस उन्हें अच्छे से अपनी बॉडी को प्रेजेंट करना होगा। अगर वो स्टेज पर हार्ड फुल कंडीशन आते हैं तो जरूर जीत सकते हैं। हम पिछले कितने सालों से वेट कर रहे हैं। शायद सिद्धांत ने 5-6 अमेचर शोज में जरूर कम्पीट करा होगा। हर साल हम उनसे उम्मीद करते हैं, पर I think इस साल उनके जीतने के चांसेस कुछ ज्यादा ही है। तो देखते हैं इस साल। इस साल Vardhan Malhotra, Gijo John, Lovepreet Singh, Delta Dilip, Raja Ajith ये मुझे कुछ बड़े कंटेंडर्स लगते हैं। इनमें कांटे की टक्कर हो सकती है। दूसरी अपडेट है LOVEPREET SINGH की तरफ से। बहुत सारे लोगों को पता होगा लवप्रीत शेरू क्लासिक में कम्पीट करने वाले हैं। ये मुझे एक पोटेंशियल कंटेंडर लगते हैं प्रो कार्ड के, क्योंकि आप उनकी रिसेंट PHYSIQUE UPDATE को देख सकते हो। वो काफी अच्छे लग रहे हैं, स्मॉल वेस्ट कैरी करते हैं, बॉडी उनकी लीन लग रही है, कोर का एरिया अच्छा है, चेस्ट में फाइबर्स है, बैक भी सॉलिड है। वो क्रिसमस ट्री कमाल का है। उनकी खासियत यह है कि मेंस फिजिक एथलीट होने के बावजूद भी अच्छे लेग्स कैरी करते हैं। कमी उनकी फिजिक में मुझे लगती है उनके चेस्ट का साइज। चेस्ट फाइबर से भरी है बट उतनी फुल नहीं लगती, आप इसमें देख सकते हो। बट बाकी ओवरऑल पैकेज बहुत बढ़िया है। So let's see on stage. तीसरी अपडेट है Logan franklin की तरफ से। तो जैसे मैंने बताया था कि लोगन शॉन रे हवाईयन क्लासिक इस शो में कम्पीट कर रहे हैं, तो लोगन ने उस शो को जीतकर ओलंपिया 2022 को क्वालिफाई कर लिया है। उस शो में कोई टॉप एथलीट नहीं था, तो ये ऑब्वियस था कि लोगन ही जीतने वाले हैं। लोगन उस शो में बड़े, मस्कुलर और कंडीशन आए थे। I guess उन्होंने साइज इंक्रीज किया था, स्पेशली अपर बॉडी में। लैट्स पहले से बड़े और वाइड लग रहे थे, वैक्यूम अच्छा हिट कर रहे थे, बैक में भी नोटिसेबल इंप्रूवमेंट्स थे, कंडीशनिंग बढ़िया थी। अब वो ओलंपिया को क्वालिफाई कर चुके हैं, तो देखना होगा कि अब डायरेक्टली ओलंपिया में आएंगे या फिर और शोज में कम्पीट करेंगे। सेकंड पर रहे डैमियन पैट्रिक और थर्ड पर रहे शैविस हिगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशन लोगन। फोर्थ अपडेट है लकी लिब्रा यानी Andre furguson की तरफ से। तो शायद आपको पता होगा, मैंने बताया था कि वो अटलांटिक कोस्ट प्रो इस शो में कम्पीट करने वाले हैं। वो शो हो चुका है और रिजल्ट्स आंद्रे के फेवर में नहीं आए हैं। इवन वो टॉप 2 में भी नहीं है, वो थर्ड पर आए हैं और Aryan saffie इस शो को जीत चुके हैं और ओलंपिया को क्वालिफाई कर गए हैं। आंद्रे की बात करूं तो उतने शार्प नहीं लग रहे थे, आप इस फोटो में देख सकते हो। उनकी बैक उतनी हार्ड डिटेल नहीं लग रही, फ्रंट से भी उतने शार्प नहीं थे, बॉडी ने वाटर होल्ड किया था। तो आप क्या सोचते हो, कमेंट करना। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन Aryan saffie. पांचवी अपडेट है अकीम विलियम्स की तरफ से। अकीम ने अपनी रिसेंट PHYSIQUE UPDATE शेयर करी है और उन्होंने गेस्ट पोजिंग करी थी जिसमें आप उनका साइज देख सकते हो। वो मैसिव लग रहे हैं, लेग्स, आर्म्स, ओवरऑल साइज बड़ा है, बट साइज की प्रॉब्लम उनके साथ कभी नहीं होती। उन्हें बस कंडीशनिंग लाने में दिक्कत होती है, बट जब वो पिक करते हैं तो बहुत डेंजरस लगते हैं। हमने 2020 के ओलंपिया में देखा था, उन्हें अपनी कंडीशनिंग सुधारनी होगी। उसके बाद ये भी देखना पड़ेगा कि किस शो को चूज करेंगे।
सो लेट्स सी. अगली अपडेट है Indian hulk badal की तरफ से। आपको पता होगा शायद कि वो शेरू क्लासिक में कम्पीट करने वाले हैं ओपन डिवीजन में। रिसेंटली उन्होंने ये PHYSIQUE UPDATE शेयर करी थी जिसमें वो थ्री वीक्स आउट है, बट आई डोंट थिंक कि ये कंडीशनिंग थ्री वीक्स वाली है। वो अभी काफी फैट कैरी कर रहे हैं, लेग्स उनके वन ऑफ द बेस्ट होते हैं, कार्ब्स के जेनेटिक्स बढ़िया है, अपर बॉडी थोड़ी कमजोर है, कमजोर इन द सेंस वेस्ट उनकी वाइड है, चेस्ट शोल्डर्स में उतना मास नहीं है, बट देखते हैं थ्री वीक्स में और कितनी इंप्रूवमेंट्स कर पाते हैं। लास्ट के अपडेट में बात करते हैं Sham singh shera की। आपको पता होगा कि वो शेरू क्लासिक में मेंस फिजिक डिवीजन में कम्पीट कर रहे हैं। उनके रिसेंट PHYSIQUE UPDATE की बात करें तो आई गेस उनके जितनी मसल मैच्योरिटी किसी के पास नहीं होगी। आप सिर्फ चेस्ट में शोल्डर्स में फाइबर्स देख सकते हो। वाओ, मतलब फैट वाटर का नामो निशान नजर नहीं आ रहा, मसल मैच्योरिटी अलग लेवल पर है। बट उनके साथ एक बड़ा प्रॉब्लम है प्रोपोर्शंस। मेंस फिजिक में जैसे small waist, wide shoulders, wide back लगती है, वैसे प्रोपोर्शंस उनमें नहीं है। वेस्ट थोड़ी उनकी वाइड है, बट आई थिंक वो अच्छा कर सकते हैं अगर थोड़ा साइज लूज करके एस्थेटिक्स पर काम करे। व्हाट डू यू थिंक? तो यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना और ऐसी अच्छे अच्छे वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना। इंस्टाग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.